Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को Study with Aim के द्वारा उत्तराखंड की न्यूज़ सीरीज़ प्रोवाइड की जा रही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज़ है और इस सीरीज़ में उत्तराखंड के एकदम यूनिक क्वेश्चंस आप सभी को दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी इस सीरीज़ में ही बताए जा रहे हैं, जो कि वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो आप सभी लोग हमारी सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सीरीज़ को स्टार्ट कर लेते हैं और इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, सोमनाथ का ऐतिहासिक मेला किस स्थान पर लगता है? देखिए, सोमनाथ का ऐतिहासिक मेला लगता है मासी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है और मासी स्थित है आपके अल्मोड़ा जनपद में। अल्मोड़ा जनपद के रानीखेत के पास रामगंगा के तट पर स्थित पाली पचाऊ क्षेत्र मासी में बैसाख महीने में, बैसाख महीने के अंतिम रविवार से सोमनाथ का मेला शुरू होता है। पहले दिन की रात्रि में सल्टिया मेला तथा दूसरे दिन ठुलकौतिक यानी कि बड़ा मेला लगता है, जिसमें पशुओं का क्रय विक्रय अधिक होता है। और ठुलकौतिक के बाद नानकौतिक यानी कि छोटा मेला व उसके अगले दिन बाजार लगती है, जिसमें दूर दूर से गायक कलाकार भाग लेते हैं। और इस मौके पर झोड़े, छपेली, बैर, इसके अलावा चांचरी, भगनौल गीत गाए जाते हैं और नृत्य भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में पहली महिला चित्रकार चित्रलेखा उत्तराखंड के किस स्थान में निवास करती थी? तो देखिए, भारत में पहली महिला चित्रकार थी चित्रलेखा और ये उत्तराखंड के ऊखी मठ में निवास करती थी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुंती वर्मा थी। कुंती वर्मा जो थी ये स्वतंत्रता सेनानी थी। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, कुंती वर्मा का जन्म वर्ष 1906 ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? अल्मोड़ा नगर में हुआ था। इन्होंने आज़ादी की लड़ाई में सक्रिय भागीदारी की थी और देखिए वर्ष 1932 ईस्वी में इन्होंने विदेशी वस्त्रों के खिलाफ धरना दिया और कई बार ये जेल गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Uttarakhand के किस नगर की जनसंख्या के तिरानवे प्रतिशत पुरुष शिक्षित हैं? तो देखिए उत्तराखंड के किस नगर नगर इसमें दिए गए ऑप्शन के हिसाब से हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर रुड़की, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और बात करते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार तिरानवे प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर वाले जिले। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार तिरानवे प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर वाला जो जिला है, ये एक तो है आपका चमोली जिला, दूसरा है आपका रुद्रप्रयाग जिला। 2011 की जनगणना के अनुसार तिरानवे प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर चमोली जिले की बात करें तो कितनी है यहाँ पे? तिरानवे दशमलव चार जीरो प्रतिशत है, जबकि रुद्रप्रयाग में है पुरुष साक्षरता दर तिरानवे दशमलव नौ जीरो प्रतिशत। और यहीं पे चमोली में महिला साक्षरता दर की बात करें 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग तो यहाँ पे बहत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत है, जबकि रुद्रप्रयाग में है सत्तर दशमलव तीन पाँच प्रतिशत। तो ये आपका काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखेंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा जा सकता है। तो तिरानवे प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर वाला जो जिला है, ये एक तो है आपका चमोली, दूसरा है रुद्रप्रयाग। कहाँ पे कितनी है ये पता रहना चाहिए, महिला साक्षरता दर कहाँ पे कितनी है ये पता रहना चाहिए, आप लोगों को नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाली पछाऊ स्थित भिकियासैंण तहसील मुख्यालय स्थित कौन सा मेला लगता है? तो देखिए पाली पछाऊ स्थित भिकियासैंण तहसील मुख्यालय में लगता है कौन सा? सैण की शिवरात मेला, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा भूभाग सिख बहुल है जहाँ पंजाबी बोली बोली जाती है, जहाँ पे पंजाबी बोली जाती है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा जसपुर, बाजपुर, उधम सिंह नगर सभी हैं, तो उपयुक्त तो सभी, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के अतरौली नामक स्थान पर किस त्योहार पर शिव मेला लगता है? तो देखिए उत्तराखंड के अतरौली नामक स्थान पर बिखौटी नामक त्योहार पर शिव मेला लगता है, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रोजेक्ट टाइगर किस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है? प्रोजेक्ट टाइगर जो है ये संबंधित है कॉर्बेट नेशनल पार्क से, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर इस योजना के अंतर्गत टाइगर तथा उसकी प्रजातियों व उनके प्राकृतिक वास का संरक्षण एवं संवर्धन किया जाता है। कॉर्बेट नेशनल पार्क नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर, नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को देश का पहला टाइगर रिजर्व बना और इस पार्क के किनारे पूर्वी रामगंगा नदी बहती है। अप्रैल 2012 में कॉर्बेट नेशनल पार्क के चारों तरफ़ 500 मीटर तक के दायरे को साइलेंस जोन घोषित किया गया। 2013 में कॉर्बेट नेशनल पार्क में स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन किया गया। राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व 2016 में किसे घोषित किया गया, किस पार्क को? अगर आपको आंसर आता है तो आप कमेंट करके बताएँ जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे। उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद का मुख्यालय स्थित है। देखिए, उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद का जो मुख्यालय है, ये है आपका कहाँ पर? देहरादून में। ऑप्शन फ़र्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और उत्तराखंड शिक्षा एवं परीक्षा परिषद ये रामनगर नैनीताल में स्थित है। इस पॉइंट को भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौथिक शब्द का प्रयोग उत्तराखंड में होता है। तो देखिए, कौथिक शब्द का जो प्रयोग है ये उत्तराखंड में मेलों के लिए होता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। मेलों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? कौथिक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चंद वंश का कौन सा राजा अपना संपूर्ण राज्य युवराज इंद्रचंद को सौंप कर देवी माता पूर्णागिरी की सेवा में तल्लीन हो गया? तो करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे राजा पूर्णचंद। ये राजा था पूर्णचंद। इसने अपना संपूर्ण राज्य युवराज इंद्रचंद को सौंपकर देवी माता पूर्णागिरी की सेवा में तल्लीन हो गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध सिद्धपीठ चंद्र चंद्रबदनी कहाँ स्थित है? जो देखिए प्रसिद्ध सिद्धपीठ है चंद्रबदनी और ये कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो देखिए चंद्रबदनी मंदिर टिहरी के चंद्रकूट, टिहरी जनपद के चंद्रकूट पर्वत पर स्थित है। चंद्रबदनी मंदिर में अखंड ज्योति निरंतर प्रज्वलित रहती है और चंद्रबदनी में एक प्राकृतिक श्री यंत्र स्थापित है। स्कंद पुराण में चंद्रबदनी मंदिर का नाम जो है ये भुवनेश्वरी पीठ है, ये ध्यान रखेंगे। स्कंद पुराण में इसे भुवनेश भुवनेश्वरी पीठ कहा जा, जाता है। और चंद्रबदनी मंदिर में पशु बलि प्रथा वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को समाप्त करने का श्रेय स्वामी मनमंथन को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का प्रमुख ओंकारेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए उत्तराखंड का प्रसिद्ध जो ओंकारेश्वर मंदिर है ये है आपके कहाँ पर? ऊखी मठ में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए ऊखी मठ में ओंकारेश्वर शिव मंदिर है।
सॉरी, तो शिव मंदिर है ये ओंकारेश्वर मंदिर, जिसका निर्माण आदि गुरु शंकराचार्य ने किया था। ऊखीमठ में केदारनाथ समिति का मुख्यालय एवं रावल पुजारियों का आवास स्थल भी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोतीचूर अभ्यारण्य कहाँ है? देखिए मोतीचूर अभ्यारण्य है आपके हरिद्वार में। देखिए राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जो है ये देहरादून, हरिद्वार तथा पौड़ी गढ़वाल जनपद में फैला है। इस उद्यान को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में तीन अभ्यारण्यों, राजाजी, इसके अलावा दूसरा मोतीचूर और तीसरा चिल्ला, तो राजाजी, मोतीचूर व चिल्ला को एकीकृत कर बनाया गया है। क्षेत्रफल की बात की जाए तो इस उद्यान की, इस पार्क की, इस पार्क का क्षेत्रफल आठ सौ बीस दशमलव चार दो वर्ग किलोमीटर है और इस उद्यान का नामकरण भारत के अंतिम गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी के नाम पर किया गया है। तो ये ध्यान रखेंगे, मोतीचूर अभ्यारण्य को अब इसमें तीन जो अभ्यारण्य हैं इनको और सम्मिलित किए गए हैं, दो और अभ्यारण्य, मोतीचूर हो गया, चिल्ला हो गया आपका और राजाजी हो गया। तो इन तीन अभ्यारण्यों को मिलाकर अब राजाजी राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, काली डांडा किस नगर का पुराना नाम है? काली डांडा पुराना नाम है किसका? कालो डांडा या काली डांडा, कालो डांडा बेसिकली इसका नाम है, तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। तो ये किसका पुराना नाम है? लैंसडाउन का। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कण्वाश्रम कहाँ स्थित है? देखिए कण्वाश्रम है आपके कहाँ पर? गढ़वाल में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कण्वाश्रम में चक्रवर्ती सम्राट राजा भरत का जन्म हुआ था। कण्वाश्रम जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है मालिनी नदी के तट पर स्थित है। कण्वाश्रम में महाकवि कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना की। कण्वाश्रम जो है ये पौड़ी जिले में स्थित है और इसका वर्तमान नाम अगर पूछा जाता है आपसे तो चौकी घाट इसका वर्तमान नाम है और यहाँ पर बसंत पंचमी के दिन मेला लगता है। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड में भारतीय सर्वेक्षण विभाग का कार्यालय कहाँ स्थित है? देखिए भारतीय सर्वेक्षण विभाग का जो कार्यालय है ये उत्तराखंड राज्य के देहरादून में स्थित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में इसकी स्थापना बंगाल में हुई थी। भारतीय सर्वेक्षण विभाग की द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान वर्ष 1942 को बंगाल से इसे देहरादून स्थानांतरित कर दिया गया और यह विभाग भारत का एकमात्र भूमानचित्र सर्वेक्षण का कार्य करता है। वर्ष 1830 ईस्वी में एवरेस्ट इसके महासर्वेक्षक नियुक्त हुए, जिन्होंने अठारह सौ बावन ईस्वी को एवरेस्ट चोटी की ऊंचाई दो हज़ार नौ सौ दो फीट घोषित की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भीमपुत्र घटोत्कच के जन्म स्थान से संबंधित मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो देखिए करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का चंपावत जनपद। और देखिए चंपावत जनपद का जो प्राचीन नाम था वो क्या था? कुमो। कुमो इसका प्राचीन नाम था। चंपावत जिले का क्षेत्रफल सत्रह सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर है और क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा जिला है चंपावत जिला। चंपावत की सीमाएं चार जिलों से लगती हैं, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, नैनीताल व उधम सिंह नगर। और देखिए चंपावत जिले की जो सीमा है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो इसकी सीमा नेपाल से लगती है। चंपावती गढ़की गाड़ व चंपावती नदी के संगम पर स्थित है। चंपावत जो है ये गढ़की गाड़ व चंपावती नदी के संगम पर स्थित है। इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, कुछ पॉइंट आपके इंपॉर्टेंट हैं जो कि आयोग के द्वारा पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अल्मोड़ा जनपद का प्रागैतिहासिक कला केंद्र नहीं है? तो देखिए इनमें से अल्मोड़ा का प्रागैतिहासिक कला केंद्र नहीं है कौन सा? रुदांग, ये ध्यान रखेंगे। बाकी कसार देवी, फड़का नौली और फल सीमा ये प्रागैतिहासिक कला केंद्र है अल्मोड़ा जनपद के, लेकिन रुदांग नहीं है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड की स्वास्थ्य एवं जनसंख्या नीति की घोषणा कब की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड की स्वास्थ्य एवं जनसंख्या नीति की घोषणा हुई थी 6 फरवरी 2003 को। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।